क्या आपको भी सर के दाएँ भाग में या फिर बाएँ भाग में बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है, उल्टी आने जैसा लगता है, बहुत सर फटने जैसा होता है, डॉक्टर ने आपको बोला है आपको माइग्रेन हेडेक है तो इस video में हम आज चर्चा करने वाले हैं माइग्रेन हेडेक के बारे में। माइग्रेन हेडेक क्या है, इसके होने के लिए प्रमुख कारण क्या-क्या होते हैं, यदि आपको माइग्रेन हेडेक होता है तो आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं, यदि आपको माइग्रेन हेडेक है तो डॉक्टर इसमें आपको कौन सी परीक्षाएँ टेस्ट कराने को बोलते हैं, किन लोगों को आगे चलकर माइग्रेन हेडेक हो सकता है, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, allopathic एस्पेक्ट और आयुर्वेदिक एस्पेक्ट दोनों के बारे में चर्चा करेंगे और इसमें पथ्य अपथ्य डज और don'ts क्या-क्या है, पूरी जानकारी आपको मैं इस video में देने वाला हूं। video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel venkatesh h pujar और मैं हूं डॉक्टर venkatesh h pujar। आइए आज की चर्चा को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि माइग्रेन हेडेक क्या होता है। देखिए, ऐसा सर दर्द जिसमें आपके सर के दाएं भाग में या फिर पर्टिकुलर बाएं भाग में एक साइड में ही दर्द उठता है और ये जो दर्द है इसके साथ-साथ आपको ये दर्द बहुत सीवियर रहता है और दर्द के साथ आपको उल्टी आने जैसा होना, उल्टी करना, ये सब लक्षण भी होते हैं। आइए अब हम चर्चा करते हैं माइग्रेन हेडेक जो है किस कारण की वजह से होता है, क्या कारण होते हैं। तो देखिए, सबसे पहला कारण होता है हार्मोनल चेंजेस। जो महिलाओं में हार्मोनल चेंजेस होते हैं, ईस्ट्रोजन हार्मोन या फिर महिला कुछ टैबलेट टैबलेट्स खा रही हैं, हार्मोनल टैबलेट्स, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स वगैरह खा रही हैं, तो उनको ये ज़्यादा होता है, उस कारण से होता है। या फिर इसका दू-, दूसरा कारण होता है ड्रिंक्स। यदि आप बहुत ज़्यादा मदिरा सेवन करते हैं, दारू पीते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा कैफीन जो रिच होती है कॉफ़ी, कॉफ़ी वगैरह ज़्यादा सेवन करते हैं तो आपको ये ज़्यादा होता है। इसका अगला कारण होता है स्ट्रेस। देखिए, आजकल की जो ज़िंदगी लोग जी रहे हैं, स्पेशली मेट्रो सिटीज़ वगैरह में बहुत स्ट्रेसफुल लाइफ जीते हैं, कमाते अच्छा खासा है लेकिन उनको एकदम फुर्सत नहीं होती, अपने लिए भी टाइम नहीं होता उनके पास, इतना स्ट्रेसफुल लाइफ जीते हैं। तो स्ट्रेस जो है वो एक इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है माइग्रेन हेडेक का। अगला इसका कारण होता है सेंसरी स्टिमुलाई। जैसे कि देखिए, कभी आपकी जो आंखें, आंखों के सामने एकदम बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट, एकदम चमकदार चीज़ आपने देख ली है, या फिर बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल आपने कुछ इनहेल कर लिया, जैसे परफ्यूम, बहुत स्ट्रॉन्ग परफ्यूम का स्मेल आपने ले लिया है, पेंट का स्मेल आपने ले लिया है, या फिर बहुत जहाँ डस्टी स्मोकी जगह है आप वहाँ पे गए हैं तो उस वजह से, या फिर आप लाउड म्यूज़िक को एक्सपोज हो गए हैं, मतलब जैसे डीजे वगैरह बजते हैं बहुत ज़्यादा साउंड वगैरह में, या फिर आप किसी पार्टी में गए हैं वहाँ बहुत ज़्यादा लाउड म्यूज़िक बज रहा है, तो ये भी ट्रिगरिंग फैक्टर होता है माइग्रेन के लिए।
अगला कारण होता है स्लीप चेंजेस। तो देखिए, यदि आप लोग नींद नहीं करते हैं टाइम टू टाइम जितनी नींद करनी चाहिए, नींद को आप त्याग रहे हैं काम के चक्कर में, या फिर आप बहुत ज़्यादा सो रहे हैं, हद से ज़्यादा सो रहे हैं, तो भी आपको ये ये कारण होता है माइग्रेन हेडेक का। अगला इसका कारण होता है फिजिकल स्ट्रेन, मतलब जो थकावट होती है हमको जब हम दैहिक काम कोई करते हैं, जैसे जो मजदूरी हो गई जिसमें हाथ पाँव का काम बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, या फिर कोई आप सेक्सुअल एक्टिविटी करके थक जाते हैं तो उस वजह से भी आपका ट्रिगर्ड होता है। अगला होता है इसमें वेदर चेंजेस के कारण, मतलब जो हमारे प्राकृतिक चेंजेस होते हैं, कभी ठंड पड़ जाना, धूप पड़ जाना, बारिश आ जाना, एकदम से जो क्लाइमेटिक चेंजेस होते हैं उस वजह से भी आपको ये कारण हो जाता है। अगला कारण है मेडिकेशन। देखिए, यदि जो महिलाएं कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स खा रही हैं या फिर आप कोई वैसोडायलेटर्स टैबलेट ले रहे हैं तो ये भी एक कारण होता है आपको माइग्रेन हेड होने का। अगला कारण है खाना। जो आप खाने में बहुत ज़्यादा चीज़ का उपयोग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पनीर का आप उपयोग, उपयोग करते हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा सॉल्ट, नमक का उपयोग करते हैं, तो भी ये कारण हो जाता है माइग्रेन हेड होने का। अगला कारण है फूड में जो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। तो देखिए, आज का जो हम है पैक्ड फूड आइटम्स ही बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं, जिसमें जो प्रिजर्वेटिव होता है मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है। तो जिसमें देखिए ये जो इंग्रेडिएंट है बहुत ज़्यादा मिलता है पैक्ड फूड्स में। यदि आप पैक्ड फूड, बेकरी फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं तो आपको हेडेक जो है बहुत होने का कारण हो जाता है, यह भी एक चीज़। अब हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं यदि आपको माइग्रेन हेडेक है तो आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं। तो देखिए, लक्षण जो हैं उनको टोटली चार भागों में बांटा गया है: प्रोड्रोम सिंड्रोम, ऑरा, अटैक और पोस्टड्रोम। माइग्रेन अटैक के टाइम पे या फिर पोस्टड्रोम। प्रोड्रोम क्या होता है, आपको हेडेक जैसे आने वाला है तो उससे आने के पहले से क्या-क्या लक्षण चालू हो जाते हैं। ऑरा क्या होता है, 60 मिनट पहले अटैक आने से, माइग्रेन अटैक आने से 60 मिनट पहले आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं। माइग्रेन अटैक के दौरान आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं। पोस्टड्रोम अटैक होने के बाद आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं, पूरी जानकारी आगे मैं आपको देता हूँ। तो देखिए, अब हम पहले बात करेंगे प्रोड्रोम सिम्टम्स के बारे में। जो माइग्रेन अटैक है आपको होने से एक दो दिन पहले आपको क्या-क्या लक्षण होते हैं। देखिए, पहला होता है कॉन्स्टिपेशन। आपको मलबद्धता की समस्या हो जाती है, संडास जो है आपका अच्छी तरह से क्लियर नहीं होता है। अगला देखिए, आपको जो है मूड चेंज होता रहता है, मूड चेंजेस की समस्या हो जाती है। आपको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, जितना आप खा रहे होते हैं उससे ज़्यादा आपको भूख लगती है। आपका जो गर्दन है उसमें स्टिफनेस आ जाती है और आपको बार-बार यूरिनेशन की समस्या होती है, आपको बार-बार पेशाब आता है।
और आपको फ्रीक्वेंट यॉर्निंग होने लगता है मतलब जरम्भाई आपको बार बार आने लग जाती है। अगला हम बात करेंगे ऑरा में आपको क्या क्या सिम्टम्स होते हैं मतलब 30 से 60 मिनट पहले माइग्रेन अटैक होने से पहले आपको क्या क्या लक्षण होते हैं। पहला देखिए विजन लॉस, आपका जो दृष्टि है उसमें आपको आंखों के सामने धुंधला धुंधला दिखना चालू हो जाता है। आपको कोई पिन लेके चुभा रहा है आपके हाथों में, पाँवों में, इस तरीके का वहाँ पे दर्द और सेंसेशन स्टार्ट हो जाती है। आपको बहुत ज़्यादा थकावट, सुस्त लगता है, हाथ पांव एकदम नम हो जाते हैं, फेस जो है आपका एकदम नमनेस हो जाता है और आपको बात करने में भी थोड़ी थोड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। और जो नमनेस है आपके फेस में आधे पार्ट पे हो सकती है, पूरे पार्ट में हो सकती है। अब हम बात करेंगे माइग्रेन अटैक में आपको क्या-क्या लक्षण आते हैं। तो देखिए, जब आपको माइग्रेन अटैक आता है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है आधे भाग में, सर के आधे भाग में, चाहे वो दाहिना भाग हो या फिर बायां भाग हो, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है। अगर सर दर्द एक बार स्टार्ट हो जाता है तो वो चार घंटे से लेकर बहत्तर घंटे तक रह सकता है यदि आपने उसका ट्रीटमेंट नहीं लिया है। अनट्रीटेड है वो हेडेक तो चार घंटे से लेकर बहत्तर घंटे, मतलब एक दिन से लेकर तीन दिन तक आपको रह सकता है। आपको उल्टी आने जैसा होना, उल्टी करना, ये सब हो सकता है। तो देखिए, ये जैसे कि इसको ट्रिगरिंग फैक्टर क्या होता है, आप जब बहुत एकदम हाई लाइट देख लेते हैं या फिर बहुत लाउड म्यूजिक सुन लेते हैं या फिर बहुत ही खतरनाक स्मेल आप इनहेल कर लेते हैं, उस वजह से सडन ट्रिगर हो जाता है। अब हम बात करते हैं पोस्ट ड्रोम सिम्टम्स के बारे में, मतलब आपको अटैक भी हो गया है तो उसके बाद आपको क्या-क्या लक्षण होता है। देखिए, सबसे पहले तो आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस, थकावट की समस्या रहती है। आपको लगता है भाई बहुत एकदम सुस्तपन आया हुआ है मुझे। अगला आपको कंफ्यूजन स्टेट रहता है, मतलब आपको कुछ जो आप कर रहे होते हैं याद नहीं रहता है, थोड़ा भूलने का समस्या हो जाता है। जैसे आप कुछ काम करने वाले थे, आप भूल जाते हैं, उसको एक ही काम को बार-बार करना या फिर कुछ करने जा रहे होते हैं भूल के फिर वापस आ जाते हैं, ऐसा थोड़ा कंफ्यूजन स्टेट हो जाता है। या फिर एक ही चीज़ को बार-बार रिपीट करना हो सकता है। और आपको ऐसा लगता है जैसे कि आप अभी अपना सर थोड़ा सा आगे या फिर पीछे करेंगे तो आपको फिर से उसी तरीके का पेन आने लग जाएगा। इसलिए हमें इस टाइम पे क्या होता है, पेशेंट अपना जो नेक रहता है उसको एक ही पोजीशन में रखने का ट्राई करता है। बिल्कुल उसको ऐसा लगता है जैसे थोड़ा सा भी मैं आगे कर दूंगा, पीछे कर दूंगा, वापस मुझे फिर उसी तरीके के सब लक्षण आने लगेंगे। थोड़ा घबराहट में रहता है पेशेंट इसमें।
तो आइए अब मैं आपको बता के देता हूँ इसमें क्या क्या टेस्ट हमको करवाने चाहिए। यदि आपको माइग्रेन हेडेक है तो इसमें डॉक्टर कौन कौन से टेस्ट के लिए आपको एडवाइस करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो जो डॉक्टर है जहाँ आप गए हैं वो क्लिनिकली एग्जामिन करते हैं आपको आपको प्रॉपर हिस्ट्री लेते हैं, क्या हुआ था, कब हुआ था, आप क्या कर रहे थे, ये सब आपसे पूछा जाता है। और डॉक्टर की जो नॉलेज होती है उस बेस पे वो डायग्नोस कर लेते हैं कि आपको माइग्रेन हेडेक ही हुआ है। तो इसमें ज़्यादा टेस्ट वगैरह इनिशियली जब आप जाते हैं टेस्ट नहीं लिख के देते हैं डॉक्टर। अगर आपको ये बार बार हो रहा है तो डॉक्टर्स कभी आपको आई एग्जामिनेशन के लिए जो आंखों के डॉक्टर होते हैं उनके पास आपको भेज सकते हैं, क्योंकि कभी कभी क्या होता है आपके आंखों में नंबर वगैरह रहता है, चश्मा वगैरह रहता है, लेकिन आपको पता नहीं होता है, उस वजह से भी इस तरीके का हेडेक बार बार हो सकता है। अगला देखिए, यदि आपको ये हेडेक छः मंथ से कंटिन्यू हो रहा है, महीने में चार से पाँच बार अटैक्स आपको बार बार आ रहे हैं, छः महीने से ज़्यादा आपको कंटिन्यू हो रहा है, आप ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं माइग्रेन हेडेक का, फिर भी ये ठीक नहीं हो रहा है, डॉक्टर ऐसी कंडीशंस में आपको सीटी स्कैन लिख के देते हैं ब्रेन सर का, रूल आउट करने के लिए कहीं आपको ब्रेन में ट्यूमर तो नहीं हो गया है। अब हम आगे बात करने वाले हैं इसके रिस्क फैक्टर्स के बारे में कि किन किन लोगों को आगे ये समस्या होने की साध्यता रहती है। तो देखिए, इसमें पहला कारण आता है फैमिली हिस्ट्री। तो देखिए, जिनके घर पे किसी को, माता पिता को ऑलरेडी माइग्रेन हेडेक की समस्या है तो वहाँ पे बच्चों को ये होने की साध्यता ज़्यादा हो जाती है। अगला इसमें फैक्टर होता है फीमेल, जो महिलाएं हैं उनको थ्री टाइम्स जो है माइग्रेन हेडेक ज़्यादा होने की संभावनाएं रहती हैं कंपेयर टू मेन, पुरुषों के मुकाबले महिलाओं को ज़्यादा माइग्रेन हेडेक होता है। अगला इसका रिस्क फैक्टर होता है हार्मोनल चेंजेस, जो महिलाओं में पीरियड्स के दौरान जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं, या फिर महिला जब प्रेग्नेंट होती है तब हार्मोनल चेंजेस होते हैं, या फिर महिलाओं को जब मेनोपॉज होता है, जब पीरियड्स वगैरह जो है बंद हो जाता है, तो उसमें जब हार्मोनल चेंजेस होते हैं तो वो भी रिस्क फैक्टर हो जाता है आपको माइग्रेन हेडेक होने का। अब मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ ट्रीटमेंट एस्पेक्ट के बारे में, allopathic और आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में। तो देखिए, allopathic में डॉक्टर आपको माइग्रेन हेडेक में क्या लिख के देते हैं, एंटी साइकोटिक मेडिसिन लिख के देते हैं, एनाल्जेसिक मेडिसिन लिख के देते हैं, दर्द की दवा, या फिर N S A I Ds, non steroidal anti inflammatory drugs लिख के देते हैं, और इसमें आपको डाइटरी सप्लीमेंट्स लिख के दी जाती हैं। अगर मैं माइग्रेन हेडेक की आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की बात करूं तो देखिए, जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूं वो ट्रीटमेंट का टेन परसेंट भी नहीं है। मैं जो मैं अपने पेशेंट्स को ज़्यादा रिकमेंड करता हूं वही आपको यहाँ बताने वाला हूं। तो देखिए, आपको माइग्रेन हेडेक की समस्या है तो आप शुंठी घृतम, शुंठी घृतम आता है, उसको 10 एम एल ले लीजिए, उसके साथ 10 एम एल गुनगुना पानी अच्छे से मिला लीजिए और उसको आप खाना खाने के बाद सुबह एक टाइम, रात को एक टाइम पी सकते हैं। क्योंकि जो जिंजर है, अदरक जिसको शुंठी बोला जाता है, वो माइग्रेन के लिए बेस्ट मेडिसिन होती है। अगला आप इसमें आता है लेपम। लेपम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि लेपम जिसको प्रिपेयर किया गया है रासनादि चूर्णम से, तो क्या कर सकते हैं आप, दो चम्मच रासनादि चूर्ण जो है उसको ले लें, उसके साथ आप मिक्स कर लीजिए लेमन जूस, मतलब नींबू का रस एक चम्मच आप मिक्स कर लीजिए उस चूर्ण में, अच्छे से उसको पेस्ट बना लीजिए और उसका आपका जो फोरहेड है, माथा है, वहाँ पर आप अच्छे से दिन में एक बार लगा के सो जाइए। उसके बाद उसको धो लीजिए, चार पाँच घंटे छोड़ के धो लीजिए, इससे आपको माइग्रेन हेडेक में रिलीफ मिलता है। अगला देखिए, इसमें आप अणु तेल का उपयोग कर सकते हैं। अणु तेल एक तरीके का ड्रॉप होता है आयुर्वेदिक, उसको आप अच्छे से पीठ के बल सो के आपके दाएं बाएं जो नोस्ट्रिल्स हैं, नाक के छिद्र हैं, वहां पर दाएं बाएं एक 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 एम एल आप डाल सकते हैं, सुबह एक टाइम, शाम को एक टाइम। इससे आपको माइग्रेन हेडेक में रिलीफ मिलती है। अगला आप इसमें शिरो अभ्यंग कर सकते हैं, मतलब हेड मसाज कर सकते हैं। कौन से तेल से? मरीचादि तैलम आता है, उसको आप अपने सर पे लगाएं या फिर किसी को दे के लगवाएं और अच्छे से मसाज करने को बोलो, 10 से 15 मिनट सर को मसाज करने को बोलो, इससे आपको थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा। या फिर आपके डॉक्टर जो आपको एडवाइस दे रहे हैं उस हिसाब से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए, ये सिर्फ एक ग्लिम्स था जो मैंने ट्रीटमेंट का आपको बताया है। आपको ज़्यादा जानकारी के लिए आपके नज़दीकी डॉक्टर से आपको मिलना ज़रूरी है। आइए अब हम बात करते हैं, यदि आपको माइग्रेन हेडेक की समस्या है तो आपको इसमें पथ्य और अपथ्य क्या होता है, डज और don'ts क्या होते हैं। तो देखिए आपको क्या इसमें करना चाहिए। तो अगर आपको माइग्रेन हेडेक की समस्या है, आपको अच्छे से नींद लेनी चाहिए, आपको अच्छा नींद लेना चाहिए और आपको खाना मिस नहीं करना है। जैसे कि सुबह, दोपहर, रात, तीनों टाइम का खाना टाइम टू टाइम खाना है और प्रॉपर टाइम पे खाना है। ये नहीं सुबह का नाश्ता आप दो बजे कर रहे हैं, दोपहर का खाना रात को कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। अब आगे बात करेंगे अपथ्या के बारे में, मतलब डोंट, जो चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए यदि आपको माइग्रेन हेडेक है तो। तो देखिए, इसमें पहला आता है स्ट्रेस। स्ट्रेस को आपको अवॉइड करना है, आपको अच्छे से रहना है, स्ट्रेस ज़िंदगी नहीं जीनी है, मेडिटेशन वगैरह आप अच्छे से कीजिए। और अगला है आपको अल्कोहल, मदिरा, दारू का सेवन नहीं करना है या फिर कम कम करते हैं आप छोड़ दीजिए, नहीं तो ये ट्रिगर्ड फैक्टर होता है, आपको अटैक बार बार आता रहेगा। अगला आपको है चीज़, पनीर वगैरह खाना कम करना पड़ेगा। आपको जो चॉकलेट वगैरह जो आप खाते हैं उसको भी खाना आप कम कीजिए या फिर बंद कीजिए पूरा। और अगला है आपको एसी के अंदर नहीं बैठना है। तो देखिए, जहां मैंने अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखा है, जो बड़े बड़े सिटीज़ हैं, वहाँ पे अधिकतर लोग एसी ऑफिस में ही काम करते हैं। वो आते हैं, treatment लेते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं, डॉक्टर्स उनको डज और don'ts पथ्य अपथ्य बताते नहीं, फिर से जाके वहीं बैठ जाते हैं। तो एसी में और कुछ ड्राइवर्स वगैरह भी जो हैं, जो बहुत बड़ी बड़ी गा, गाड़ियाँ चलाते हैं, जिसमें एसीज वगैरह रहते हैं, चौबीस घंटे वो एसी के एक्सपोजर में ही रहते हैं। तो देखिए, ऐसा अगर आपका काम है, आपका वर्किंग पैटर्न ऐसा है तो देखिए आपको एसी को अवॉइड करना ज़रूरी रहता है माइग्रेन हेडेक में। यदि आप टैबलेट लेंगे, treatment लेंगे और फिर से जाने के बाद वही सब काम करेंगे तो आप जितना treatment में पैसा लगा रहे हैं वो पूरा व्यर्थ हो जाएगा, तो आपको रिलीफ नहीं मिल सकता है। तो आपको मेडिसिन के साथ साथ डॉक्टर की जो सलाह है, डज और don'ts की जो मैंने आपको पथ्य अपथ्य बताए हैं, इनको भी फॉलो करना ज़रूरी है, तभी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। तो आशा करता हूँ video में जो जानकारी मैंने आप सभी के साथ शेयर की है माइग्रेन हेडेक को लेकर, सब आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। यदि आप आगे भी इसी तरीके के मेडिकल वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और जो बाजू में लाल बटन दिख रहा है उसको दबा दें, उससे हमारे आगे आने वाली सारी वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएंगी। यदि ये video आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाएं और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें या फिर जिनको इस video की ज़रूरत है उनके साथ आप इसको शेयर कर सकते हैं। video को देखने के बाद भी आपके मन में कोई भी डाउट है हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। तो मिलते हैं आप सभी से अगले video में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।